नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, वैसे तो मैं अपने इस चैनल पे हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड बहुत सारा वीडियोस डालता ही रहता हूं। दोस्तों, ये वीडियो कुछ खास और इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको column के मजबूती से जुड़ा हुआ एक बहुत बड़ा गलती जो लोग करते हैं उस पे आपका ध्यान खींचने का मैं कोशिश कर रहा हूं। आज ही एक वीडियो डाला था मैंने, उसमें आप लोगों का कमेंट आया था दोस्तों कि क्या हम septic tank ke ander या किनारे पे या कॉर्नर पे क्या हम pillar दे सकते हैं, column खड़ा कर सकते हैं। दोस्तों दो केस है, अगर आप पूरा नियम के तहत उसको खड़ा करते हैं तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको नियम नहीं पता है तो वो दोस्तों पाप से कम भी नहीं है, क्योंकि अगर गलती थोड़ा सा भी करते हैं तो आपका पूरा का पूरा column दोस्तों लोड लेने के स्थिति में नहीं रहेगा और आपका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर दोस्तों टेढ़ा हो सकता है। ज़्यादा अगर उस पर लोड है उस column पे तो आपका स्ट्रक्चर टूट भी सकता है दोस्तों। तो इससे अच्छा है कि दोनों ही केस में आपको बता दूं। सबसे पहले देखिए आपको करना क्या है। आपको डरना इसलिए है दोस्तों क्योंकि अगर आपने column septic tank के पास लगाया है, चाहे वो कॉर्नर में है, चाहे वो साइड में है, चाहे septic tank के बीच में है, उससे मतलब नहीं है। Septic tank में क्या होता है, पानी रहता है। पानी क्या करेगा कि हमारा जो सरिया है उसको खराब करेगा। दोस्तों दो तरह से हमारा सरिया खराब होता है, पहला तो रस्ट लगता है और दूसरा कोरोजन होता है। जब तक दोस्तों सरिया में रस्ट लगा हुआ है तब तक हमें टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं है दोस्तों। लेकिन जैसे ही सरिया में कोरोजन पकड़ लिया दोस्तों, कोरोजन में होता क्या है कि वो जो हमारा सरिया रहता है वो पपड़ी बनकर उखड़ने लगता है दोस्तों। तो इससे क्या होता है कि धीरे धीरे हमारा जो पूरा सरिया है वो सड़ जाता है, पपड़ी बन करके वो ख़त्म हो जाता है। तो इस तरह से वाटर प्रूफिंग अगर आपने सही तरीके से करना सीख गया दोस्तों column की, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन इस केस में देखिए, आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितना बड़ा गलती किया जाता है दोस्तों, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप ध्यान देंगे तो ये soak pit है, ये sokhta gaddha है, ठीक है। और यहाँ क्या किया जा रहा है दोस्तों कि ये जो column है इसको soak pit में दिया गया है। गलती यहाँ भी नहीं है, यहाँ तक भी चल सकता है दोस्तों। लेकिन दोस्तों यहाँ तक मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है दोस्तों, column के आसपास का वाला पोर्शन है, इसको पूरी तरीके से अगर वाटरप्रूफ कर दिया गया तब ये दोस्तों column को कोई भी दिक्कत नहीं होगा। लेकिन अगर soak pit में आपका column आ रहा है, जिस तरह से बाएं साइड आपने देखा था एक column था, वहां पे प्लास्टर भी किया हुआ था, पन्ना भी चढ़ाया हुआ था, पूरा वाटर प्रूफिंग किया हुआ था, तो उस column को कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन soak pit में जो ये pillar आया है, अगर इसी तरह से इसको छोड़ दिया जाए, जो कि छोड़ने की प्लानिंग है यहाँ पे, ये बहुत ही गलत है दोस्तों। इसको क्या करना होगा, प्लास्टर करना होगा और इसके बाद सीमेंट और साथ ही साथ वाटर, अ, अ, प्रूफिंग का जो घोल आता है दोस्तों, उसको मिला करके इस पे एक लेयर चढ़वाना होगा, तभी दोस्तों ये जो column है ये सक्सेस कर पाएगा। column का साइज अच्छा है दोस्तों, अगर इसमें पानी घुस गया, अगर कोरोजन वाला जो मैंने केस बताया था वो लग गया दोस्तों, तो उसके बाद इस column का कोई मतलब नहीं रह।
तो दोस्त।
तो मैं यही उम्मीद कर रहा हूं कि जो मैं आपको बताना चाह रहा था उसमें मैं सफल हुआ हूं और आप भी कुछ ना कुछ इस वीडियो से सीखे हैं। और जो भी आपने इस वीडियो से सीख ली है दोस्तों, उसको आप अपना जब घर बनवाइएगा तब उसको इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चैनल पे नए हैं दोस्तों, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा, तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट टिप्स आपको आपके मोबाइल पे मिलते रहेंगे। जब भी आप घर बनवाइएगा उस टिप्स को आप अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद।